हेलो दोस्तों, मैं राज और RAJ INDUCTION में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है संडे और संडे को दोस्तों आपको पता होगा कि आपका क्वेश्चन मेरा आंसर एपिसोड चलता है। दोस्तों अगर मान लो आप इस वीडियो का पहली बार वॉच कर रहे हो तो अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चन हो इंडक्शन से रिलेटेड तो इस वीडियो में जाके कमेंट कर सकते हो। ओके, अगर आपका क्वेश्चन यूनिक लगा तो उसके ऊपर जरूर वीडियो बनाएंगे। सबसे पहले मेरे पास एक क्वेश्चन आ रही है, उस क्वेश्चन के ऊपर मैं दोस्तों तीन से चार वीडियो में ऑलरेडी बना चुका हूँ, लेकिन डाउट है। क्या डाउट है सर? आईजीबीटी सेंसर की वैल्यू आप कहते हैं हंड्रेड की ओम, ओके, लेकिन मैंने कहीं इंडक्शन में चेक किया मुझे सब टेन के ओम दिखाई दिया। प्लीज़ आपका जवाब का इंतजार है। दोस्तों जो आईजीबीटी सेंसर हो या टॉप सेंसर हो, हम उसका नॉर्मल टेम्परेचर की वैल्यू अगर चेक करते हैं तो आपको सेवेंटी के एटी के बताता है। अगर आपको मान लो कि आप शिमला से हो, बहुत बर्फ़ पड़ रहा है, तो वहाँ पे अगर चेक करोगे तो हंड्रेड के भी बताएगा, क्योंकि वो क्या है दोस्तों, एक प्रकार का ऐसा रेजिस्टेंस है जो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग काम करता है। अगर उसके ऊपर टेम्परेचर ज़्यादा पड़ेगा तो उसकी वैल्यू कम होगी। क्लियर? उसके ऊपर अगर टेम्परेचर जितना ज़्यादा पड़ेगा उसकी वैल्यू कम होगी। तो वैसे अगर मान लो आपका आईजीबीटी सेंसर टेन किलो ओम का बता रहा है, तो सबसे पहली गलती आप क्या कर रहे हो कि उसको पीसीबी में लगा के चेक कर रहे हो। तो वहाँ पे पहले आप पीसीबी से बाहर निकालो और उसको चेक करो। अगर आपके मन में डाउट है नहीं है टेन के ही है, तो एक काम करो, आप बारह के या टेन के रेजिस्टेंस लगा के देखो। अगर वहाँ पे टेन के और बारह का रेजिस्टेंस काम कर लिया तो मैं गलत हूँ, ओके। अगर मान लो वहाँ काम नहीं किया तो आपको चेक करने नहीं आ रहा है, ओके। यानी आपको मैं एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। लेकिन दोस्तों जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, मैं अपना बात बता रहा हूँ, नॉर्मली इंडक्शन कुकटॉप में अगर एसएमडी में होगा तो आपका थर्टी के, थर्टी फाइव के, फोर्टी के और फोर्टी फाइव के बताएगा, ओके। क्योंकि आपका अगर मान लो आप उसके ऊपर हीट करके चेक कर रहे हो तो टेन के भी बता सकता है। मैंने आपको क्या बताया, वो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग काम करता है, ओके। अगर मान लो उसके साथ में आप बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डालोगे तो उसकी वैल्यू बहुत कम हो जाएगी, शॉर्ट पोजीशन में आ जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आपका कमेंट जारी रहेगा और मेरा आंसर भी जारी रहेगा। आप उसको बाहर निकालो, बाहर निकालने के बाद उसको चेक करो और एक वीडियो क्लिप बनाओ और मेरा फेसबुक आईडी पे पोस्ट करो, ओके। हो सकता है हम वीडियो को देखें, हो सकता है मेरे से मिस हो, लेकिन मेरा अनुभव इतना मैं चेक किया हूँ, लेकिन 45 के 50 के वहाँ पे बताता है, ओके। क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। राज भाई, बजाज स्प्लेंडिड में पल्स विथ मॉड्यूलेशन सेक्शन में लगी nine double zero three I C के जगह पर क्या लगा है? दोस्तों उसके जगह पे एक ऑप्शन है, बट उसको मैं अभी तक तैयारी नहीं कर पाया हूँ। देखिए क्या होता है, जब ज़रूरत इंसान को पड़ती है तो उसके पीछे पड़ता है। अब मेरा ज़रूरत क्या है दोस्तों कि आजकल जो पीसीबी है वो पीसीबी मिल जा रही है, अगर वो पीसीबी नहीं मिलती तो उसके पीछे मैं पड़ता। लेकिन एक मेरे पास उसका ऑप्शन है, मैं ट्राई नहीं किया हूँ लेकिन ट्राई करने वाला हूँ। जैसे उसका ट्राई करूँगा तो आप लोगों को वीडियो बना के बता दूंगा कि उसके जगह पे ये वाला मॉड्यूल आसानी से लग सकता है, ओके।
फिर दोस्तों एक क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, हेवल्स कुकटुक 1600 वाट का किट कहाँ मिलेगा छत्तीसगढ़ दुर्ग जिले में? दोस्तों अगर आपका हेवल्स का पीसीबी लेना हो, उषा का पीसीबी लेना हो, तो हमारा बिलासपुर छत्तीसगढ़ में मेरा शॉप का एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है, वहाँ पे आप ला के ले सकते हैं। ओके, अब दोस्तों दूसरा क्वेश्चन की तरफ, सर आप क्या नया शॉप कहाँ पे खुला है बिलासपुर में? मेरा नया शॉप का एड्रेस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ या वीडियो के क्लिप में दे सकता हूँ, बट उसमें मोबाइल नंबर नहीं रहेगा। अगर आप आसपास में हो तो वहाँ पे आ सकते हो और आपको दूसरा नंबर मिल जाएगा। ओके दोस्तों, फिर एक क्वेश्चन है, सर मेरे पास सूर्या स्पार्क का इंडक्शन है तो मैंने अस्सी पचास, पचासी पचास, कैपेसिटर, क्वाइल, सेंसर, टेन के रेजिस्टेंस इतना कुछ बदलने के बाद भी इंडक्शन मॉस्फेट बार बार उड़ जा रहा है। उसका आईजीबीटी सप्लाई बराबर है और इंडक्शन सीरीज में सही चलता है और मैंने बर्तन रखते ही तुरंत मॉस्फेट उड़ जा रहा है। एग्जाम्पल के लिए एक मैं क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, क्वेश्चन एक बता रहा हूँ। वैसे ही कंप्लेन आ रहा था मेरे एक दोस्त के पास में, वो बता रहे थे कि मैं आईजीबीटी लगा रहा हूँ, सीरीज में डाल रहा हूँ तो सही हो रहा है। जैसे सीरीज में मेटल सेंस करने का बल्ब ग्लो होता है, ओके, सीरीज बल्ब, तो डायरेक्ट जैसे कर रहा हूँ तो आईजीबीटी खराब हो जा रहा है। मेरे पास पीसीबी आया, मैंने उसको देखा, आईजीबीटी लगाया, कैपेसिटर लगाया कॉइल के पास जो लगती है, और ट्रांजिस्टर को बदला, कॉइल का इनपुट और कॉइल का आउटपुट फीडबैक चेक कर लिया, सही रहा। उसको मैं चेक किया तो सही चल रहा है। तो दोस्तों एक्चुअली क्या होता है कि हम कहीं ना कहीं मिस करते हैं। ओके, तो जैसे आपने सूर्या से बताया कि अस्सी पचास कैपेसिटर, कॉइल, सेंसर, टेन के रेजिस्टेंस, इतना कुछ चैनल, कुछ ना कुछ आप वहाँ पे मिस्टेक कर रहे हो। हो सकता है ट्रे की मिस्टेक हो, तो उसको आपको चेक करना पड़ेगा। बहुत ऐसा कम प्रॉब्लम होती है, अगर मान लो सब कुछ सही रहा, आईसी जो होती है माइक्रो कंट्रोल आईसी होती है, उसके भी ख़राब होने से तुरंत आपका आईजीबीटी उड़ता है, लेकिन बहुत कम रेयर केस में हम उसको टेन परसेंट ही बोल सकते हैं। नब्बे परसेंट आपका समझ लो कोई ना कोई मिस्टेक उसमें होता है, टेन परसेंट आईसी की वजह से होती है। ओके, फिर दोस्तों एक क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सर उषा कुक जो है मॉडल आईसी छत्तीस सोलह का इंडक्शन है, इसमें डिस्प्ले चालू हो रहा है और पूरा स्विच भी काम कर रहा है, लेकिन बजर का आवाज़ केवल चालू करने के टाइम आता है, उसके बाद नहीं मेटल सेंस होता है और नहीं बजर और ना ही बजर का आवाज़ आता है, केवल डिस्प्ले चालू रहता है और पूरा पीसीबी एसएमडी में है। सबसे पहले ऐसा प्रॉब्लम होता है तो आप आपका जो हाई और लो, जो हमारा एसी का फीडबैक होता है हाई वोल्टेज का और लो वोल्टेज का, आईसी के नौ नंबर और तेरह नंबर पिन पे आपको चेक करना है। ओके, वहाँ पे चेक करो। कभी-कभी क्या होता है दोनों में से कोई एक मिस हो जाता है ना, तभी भी ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट होता है। दूसरी क्या होता है कि पल्स विथ मॉड्यूलेशन में अगर आपका कोई सा भी ट्रांजिस्टर लीकेज रहे, ओके, तो भी ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो दो तीन पॉइंट होती है, उसको आप आसानी से चेक कर सकते हो। फिर दोस्तों एक क्वेश्चन की तरफ आप बढ़ रहे हैं, Bajaj I C X three induction off करने पर फैन बंद हो जाता है जल्दी, बाकी इंडक्शन पे कुछ देर फैन चलने के बाद बंद होता है। क्या आई सी थ्री पे मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम है क्या? देखिए, हम अगर यूनिवर्सल बोर्ड की बात करूं, आपको एग्जांपल दे रहा हूं, तो यूनिवर्सल बोर्ड में क्या होता है कि हमारा इंडक्शन कुकटॉप मान लो 10 मिनट चला, हम इंडक्शन कुकटॉप के ऊपर से मेटल को हटा देते हैं और डिस्प्ले कंट्रोल पैनल से उसको हम ऑफ करते हैं, लेकिन उसका फैन तुरंत बंद हो जाता है। तो बहुत ऐसे क्वेश्चन लोग करते हैं, लेकिन उसकी जो प्रोग्राम आईसी के ऊपर डिपेंड करती है। अब बजाज आई सी एक्स थ्री की बात करूँ तो ऐसा नहीं होता है। बजाज आई सी एक्स थ्री में मैंने जहाँ तक रिपेयर किया है उसमें थोड़ी देर चलने के बाद बंद होता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप सोच सकते हैं उसमें मैन्युफैक्चरिंग की प्रॉब्लम होगी। आप एक बार आपके पास आईसी हो तो आप उसको बदल के देख लें। दूसरी, अगर आप कंफर्म कैसे करेंगे कि इसकी आईसी की प्रॉब्लम नहीं है, तो सबसे पहले इंडक्शन कुकटॉप को सप्लाई दो। सप्लाई देते साथ दोस्तों फैन ऑन नहीं होनी चाहिए जब तक डिस्प्ले कंट्रोल पैनल से आप ऑन नहीं करते हो। कोई कोई इंडक्शन में ऑन करने के बाद और इंडक्शन कुकटॉप के ऊपर मेटल रखने के बाद फैन रनिंग होता है। अगर वैसा सिस्टम से रनिंग हो रहा है, उसके बाद आप मान लो 10 मिनट 5 मिनट यूज कर रहे हो, मेटल को हटा दिए, डिस्प्ले कंट्रोल पैनल से ऑफ कर दिए, अगर फैन आपका ऑफ हो जा रहा है तो वहाँ पे सबसे पहले आप 5 वोल्ट चेक करना। कहाँ पे? फैन के पास में ट्रांजिस्टर लगा रहता है अस्सी पचास, अस्सी पचास के बेस पे एक 1 के रेजिस्टेंस लगा होगा। 1 के रेजिस्टेंस दोस्तों आपके आईसी पे जाएगा, तो वहाँ पे आपको 5 वोल्ट चेक करना। अगर 5 वोल्ट मान लो डिस्प्ले कंट्रोल पैनल से ऑफ करने के बाद अगर 5 वोल्ट वहाँ पे नहीं आ रहा है, धीरे धीरे कम होता है वोल्टेज, तो समझ लो आपका मैन्युफैक्चरिंग की प्रॉब्लम है। ओके, फिर दोस्तों क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सर हेवल्स का इंडक्शन में टिक टिक आवाज़ आता है और मेटल सेंस नहीं करता है, और मैंने जीनर भी चेंज कर लिया फिर भी ठीक नहीं हो रहा है, सब चेक कर लिया, प्लीज़ बताइए। आप तीन एस एम डी में जितने सारे ट्रांजिस्टर है उसको चेंज कर दो और आई जी बी टी को बाहर निकाल के उसको मल्टीमीटर से प्रॉपर उसको टेस्टिंग करो। ओके, आपका प्रॉब्लम यहीं पे सॉल्व हो जाएगा। ओके, फिर दोस्तों इतने सारे क्वेश्चन थे और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो मेरे दोस्त का है। सबसे पहले क्वेश्चन क्या है कि सर मेरे पास एक बजाज आई सिक्स सेवन का इंडक्शन है जो कि कहीं कभी चलता है और कभी बंद हो जाता है, लेकिन डिस्प्ले नहीं जाती है, परेशान हो चुका हूँ, प्लीज़ इसके ऊपर वीडियो बनाइए। ओके, आईजीबीटी भी चेंज किया। देखिए आईजीबीटी चेंज नहीं करना था आपको, क्योंकि दोस्तों कभी गर्म हो रहा है कभी नहीं हो रहा है, तो आईजीबीटी की प्रॉब्लम है ही नहीं। आपकी प्रॉब्लम कहीं ना कहीं ड्राई सोल्डिंग की है, या हो सकता है एसी का फीडबैक नहीं मिल रहा होगा प्रॉपर उसको, या कॉइल का फीडबैक नहीं मिल रहा होगा। तो कहीं ना कहीं ड्राई सोल्डिंग की है। इसी प्रॉब्लम में लोग बहुत परेशान हो जाते हैं क्योंकि प्रॉब्लम को पता ही नहीं चलता, कभी चलता है कभी नहीं चलता है। कभी कभी क्या होता है कस्टमर के घर पे चलता है और कभी कभी यहाँ लाते हैं कस्टमर तो नहीं चलता है। कभी कभी तो ऐसा प्रॉब्लम होता है कि कस्टमर के घर पे नहीं चलता है, जैसे कस्टमर आपके काउंटर पे लाएंगे तो चलने लगता है। तो इसी प्रॉब्लम में हम भी परेशान हो जाते हैं, बहुत लोग परेशान हो जाते हैं क्योंकि प्रॉब्लम क्या होता है, तुक्का मारना पड़ता है। तुक्का करने मतलब प्रॉपर ड्राई सोल्डिंग करना पड़ता है। ड्राई सोल्डिंग करने के बाद उसको चेक करना पड़ता है। वहाँ पे दोस्तों जब गर्म हो रहा है तो आपका कॉइल का फीडबैक को चेक कर लो, अगर गर्म नहीं हो रहा है तो उसको भी चेक कर लो। थोड़ा सा इसमें मेहनत करना पड़ेगा, एक एक कंपोनेंट को चेक करना पड़ेगा क्योंकि आपका एक जो पीसीबी है एसएमडी पैकेज में थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी। ओके, फिर दोस्तों लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सर उषा का इंडक्शन है, फ्यूज उड़ रहा है, कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, फिर भी फ्यूज क्यों उड़ रहा है? फ्यूज तो पहली बात उड़ने के लिए लगाते हैं, लेकिन कब उड़ेगा? अगर हमने टेन एम्पियर का फ्यूज लगाया, टेन एम्पियर का फ्यूज लगाया, आगे में शॉर्ट सर्किट हो, शॉर्ट सर्किट होता है तो एम्पियर बढ़ जाता है, टेन एम्पियर से ज़्यादा हो जाता है तो फ्यूज ओपन हो जाता है। हो सकता है आप फ्यूज कम एम्पियर का लगा रहे हो, दो एम्पियर का लगा रहे हो, तीन एम्पियर का लगा रहे हो, क्योंकि आपका इंडक्शन कुकटॉप अधिकतम एट एम्पियर का लेता है। तो आपको मैं इतना बताना चाहता हूँ कि आप जब भी, भी इंडक्शन रिपेयर करते हो तो टेन एम्पियर का ही फ्यूज लगाओ। क्यों? क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि नाइन एम्पियर तो लेता नहीं है इंडक्शन कुकटॉप, एट से कम ही लेता है, सेवन ले, सेवन पॉइंट फाइव ले। अगर आप वहाँ पे पंद्रह एम्पियर का लगाओगे तो आपका आईजीबीटी शॉर्ट हो जाएगा, तो आपका फ्यूज ओपन नहीं होगा। ओके, अगर फ्यूज ओपन नहीं होगा तो कस्टमर क्या होता है, लगता है उनका पावर सॉकेट खराब हो जाता है, ऐसा लगता है कस्टमर लोगों का, तो दूसरे पावर ब्लॉक में लगाएंगे, फिर वहाँ पे शॉर्ट मारेगा, तो दो तीन बार करेंगे, उसके बाद आपके पास लेके आएंगे, उसके बाद आपके पास लेके आएंगे तो आपको लगा पूरा ट्रैक जल गया, आईसी उड़ गया, तो रिपेयर करने लायक नहीं होता है। तो आप वहाँ पे हमेशा टेन एम्पियर का फ्यूज लगाओ, और जो आपकी प्रॉब्लम है आप भी टेन एम्पियर का फ्यूज लगाओ। अब आपको कैसे पता कि टेन एम्पियर का फ्यूज कितना होता है? तो दोस्तों कोई सा भी इंडक्शन कुकटॉप से पीसीबी से निकाल लो और लगा दो, अगर आपको नहीं पता हो तो मार्केट में आसानी से टेन एम्पियर का फ्यूज मिल जाता है। बहुत कोई क्या होता है अभी भी फ्यूज नहीं मिलता है तो जुगाड़ बना लेते हैं। अगर टैलेंट रहते हैं तो उनको पता होगा कि कितना एम एम का और कौन सा वायर लगाएंगे तो हमारा आईजीबीटी शॉर्ट होने के बाद हमारा फ्यूज ओपन हो जाएगा। ओके, जिनको अनुभव है वो कर सकते हैं। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। लगभग मैं सारे किसी के आंसर मैंने दिया। बाकी दोस्तों अगर मेरे से भी कुछ भूल होती है, मेरे से भी कुछ गलती होती है तो आप मेरे को कमेंट में बताइएगा, क्योंकि दोस्तों हम भी एक इंसान हैं और हम अपना अनुभव को आपके साथ शेयर करने की कोशिश करते हैं। कोई इंजीनियर नहीं है, जितना मैं प्रैक्टिकली जानता हूँ उतना आप लोगों को बताने की कोशिश करता हूँ।